धरना देने जा रहे हैं, इनकी बारी आ गई है।
अच्छा मेरा मेरा।
हम मुझे ये बताएं, कोई भी खातून जो किसी क्लास से आई होती है, मतलब जिसके घर की कोई तहजीब होती है, कोई तरीकाकार होता है, कोई ख़ानदानी लोगों का रहन सहन होता है, जिसकी परवरिश किसी अच्छे घर के अंदर हुई होती है, अब आप उस कभी उसको ऐसे हंसता हुआ देखेंगे, ये तरीका, ये अंदाज आप देखेंगे। कपड़े देखें इनके, ये किस तरह के कपड़े पहन करके, बाल देखें इनके, इन्होंने वो गली मोहल्ले की नुकरों के ऊपर जो नहीं रूबी ब्यूटी पार्लर बनाया होता है, ठीक है, उसमें जाके वो साठ रुपए का रंगती हैं बालों को, उस तरह के बाल रंग के आकर के होती ना बदजुबान किस्म की, चर्ब जबान किस्म की, मल्ला सर पर उठा लेने वाली, हाँ ना तू ये कर लिया और मैं तेन नहीं छੱਡਾਂਗੀ, और मेरा काम कर, उस तरह। अस्सलाम वालेकुम and welcome to AliZai vlogs. Imran Khan साहब की जेल में जो कार्रवाई हुई थी, सहाफ़ियों के साथ बातचीत, इस हवाले से तमाम अपडेट्स आपको देंगे। इससे पहले पाकिस्तान की सहाफ़त का एक घटिया सा चेहरा आपको दिखाना चाहता हूँ। इनका नाम gharida farooqi है। इन्होंने कल एक वीडियो ट्वीट की, ज़रा समाअत फरमाएं।
मैं Sajid Ahmad Khan Bhatti, ticket holder P P sixty seven Mandi Bahauddin, नौ मई को होने वाले वाक़यात की मजम्मत करता हूँ और जो लोग इस वाक़े में मुलव्वस थे उनके इस अमल की भी भरपूर अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। अफवाज पाकिस्तान और शुहदाए पाकिस्तान पाकिस्तान की बका की अलामत है। मैं और मेरा ख़ानदान पी टी आई, चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी मोनस इलाही से लाताल्लुकी का इजहार करते हैं।
अच्छा, अब ओरिजिनल और रियल वर्जन क्या है इस वीडियो का, एक मिनट के लिए वो भी सुने।
शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साजिद अहमद खान भट्टी, साबका M P A P P sixty seven Mandi Bahauddin, आज चार दिसंबर दो हज़ार तेईस को अपने हवाले से चलने वाली वीडियो की भरपूर अंदाज में तरदीद करता हूँ और इंशाअल्लाह मैं पीटीआई और चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ खड़ा हूँ और इंशाअल्लाह खड़ा रहूँगा। शुक्रिया।
मतलब यार, ये खातून अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ झूठ बोलती है और लोगों से गालियाँ खाती है। अगले दिन फिर आती है, फिर झूठ बोलती है, फिर इसे गालियाँ मिलती हैं। उन गालियों को रात को पढ़ती है लेट के, उन्हें महसूस करती है, फील करती है, फिर अगले दिन झूठ बोलती है, फिर गालियाँ खाती है। मुझे लगता है इनकी फैंटेसी बन चुकी हुई है आवाम की तरफ से क्रिएटिव किस्म की गालियाँ खाना और रात को उन्हें पढ़ना और महसूस करना। इस ज़ाहिर है इस तरह की हरकत कोई भी एक जिसका दिमाग में कोई सेंस होगी वो इस तरह की चीज़ तो नहीं करेगा। बहरहाल ये खातून जो है, इनको मैंने पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक प्रोग्राम देखा था जिसमें इमरान खान साहब ने इन्हें कहा था कि आप बड़ा लो इंटेलेक्ट का शो कर रही
ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਦਿਓ, ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਾਰੀ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ।
के मुल्क gharida, आप बड़े लो इंटेलेक्ट का प्रोग्राम कर रही हैं क्योंकि आप इश्यूज के ऊपर नहीं बात कर रहे हैं।
ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਰਹੇ हैं।
ये क्या इंटेलेक्ट है कि जान दो बारी ध्यान दो।
हैं। तो मैं ये सोच रहा था कि खान साहब जो जिनका इतना स्टेमिना है इस मीडिया को बर्दाश्त करने का, वो बड़े प्यार से बात करते हैं, ऐसी क्या बात हुई कि खान साहब को भी गुस्सा आ गया इनके ऊपर। इवन कि वो एक सहाफ़ी है मालिक, वो खान साहब के सामने बैठ करके कहता है कि मैं आपका गिरबान पकड़ूंगा, खान साहब स्माइल करके उसको वेल लेफ्ट करते हैं उसके ऊपर। तो खान साहब को इतना गुस्सा कैसे? मैंने वो प्रोग्राम पूरा देखा और मैं हल्फ उठा के कहता हूँ, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ वो एक प्रोग्राम है जो देखा है, और यकीन जानिए उस प्रोग्राम को देखने के बाद आपके हवास ऐसे हो जाएंगे कि अगर आप खान की जगह होते ना आप धक्के मुक्के के ऊपर आ जाते हैं। मतलब इतना लो इंटेलेक्ट और इतनी बेवकूफ़ाना और जाहिलाना और फुलिश किस्म की बातें इनकी, इनके पास सेंस नहीं है, क्योंकि ये काबिल सहाफ़ी नहीं है, ये किसी गलत रास्ते से आकर के मीडिया के ऊपर बैठी हुई हैं। पाकिस्तानियों की अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती है कि मीडिया किन लोगों के हाथ में। वो खान साहब को कह रही है कि खान साहब जान दो मियाँ साहब नु आन, मतलब ये कौन, कौन सी सहाफ़त है। तो खान साहब ने इनको वो बात कही थी। बहरहाल आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाता हूँ, ये वाला क्लिप ज़रा नोट करें आप।
भट्टी साहब को तो खान साहब से भी जल्दी है।
धरना देने जा रहे हैं,
अब इनकी बारी आ गई है।
अच्छा मेरा मेरा अच्छा मेरा अ, अ, ये सवाल एक्चुअली ये सवाल एक्चुअली जो था ये तो gharida का था कि क्योंकि असल की खबर, असल खबर,
धरना देने जा रहे हैं। This is just ऐसे
सड़कों पर तो आप निकले ना भट्टी साहब, सड़कों पर तो आप निकले ना भट्टी।
असल सच, हक सच तो आजकल इनके पास है।
आजकल
अच्छा, अब आप ज़रा गौर करें, इसमें आ, तीन ख़वातीन और भी बैठी हुई है। मेहर बुखारी है, उसको ज़रा देखें आप, फरिया को देखें आप, ठीक है, आ, उसके बाद मारिया मेमन को देखें आप, उनकी ड्रेसिंग देखें, उनके बोलने का अंदाज़ देखें, बैठने का तरीका देखें और ज़रा इसे समाअत फरमाएं।
धरना देने जा रहे हैं,
अब इनकी बारी आ गई है।
अच्छा मेरा मेरा खबर,
धरना देने जा
सड़कों पर तो आप निकले ना भट्टी साहब, सड़कों पर तो आप निकले ना भट्टी।
असल सच, हक सच तो आजकल इनके पास है।
आजकल क्यों है हक सच?
अब हम मुझे ये बताएं, कोई भी खातून जो किसी क्लास से आई होती है, मतलब जिसके घर की कोई तहज़ीब होती है, कोई तरीक़ाकार होता है, कोई ख़ानदानी लोगों का रहन सहन होता है, जिसकी परवरिश किसी अच्छे घर के अंदर हुई होती है, अब आप उस कभी उसको ऐसे हंसता हुआ देखेंगे, ये तरीका, ये अंदाज़ आप देखेंगे, कपड़े देखें इनके, ये किस तरह के कपड़े पहन करके, बाल देखें इनके, इन्होंने वो गली मोहल्ले की नुकरों के ऊपर जो नहीं रूबी ब्यूटी पार्लर बनाया होता है, ठीक है, उसमें जाके वो साठ रुपए के रंगती हैं बालों को, उस तरह के बाल रंग के आकर के, तो और हंसने का अंदाज़ देखें, हंसने का तरीका आप इमेजिन करें अपने दिमाग में मेहर बुखारी को ऐसे हंसता हुआ, मारिया मेमन को ऐसा ऐसे हंसता हुआ, ये वाला कह के आप, आप ये चीज़, ये चीज़ नहीं होगी आपको, क्योंकि एक देखें पढ़े लिखे माहौल, एक क्लास में जो लोग रहते हैं, ज़िंदगी गुजारते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटियों में जाते हैं, ठीक है, अच्छी महफिलों के अंदर बैठते हैं, उनके मैनर्स होते हैं, आपको उनके अंदर एक ग्रेस नज़र आती है, उनके अंदर एक आपको नज़र आती है क्लास के भाई ये एक एजुकेटेड लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, इनको एहसास है महफिल के आदाब का। और ये ख़ातून मतलब रहती पाकिस्तान में, हाथ पे इन्होंने टैटू बनाया होता है, ठीक है, कभी ये साड़ी पहन रही होती है, कभी ये टाइट्स अजीब किस्म के मतलब बेहुदा लिबास ये पहन रही होती है। और ये देखें, ये तस्वीर ज़रा देखें, ये पाँव के अंदर इन्होंने ना वो बेली बटन रिंग रखा हुआ है जो यूरोप और वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर ख़वातीन पहनती हैं ना, <laughs> तो वो वाली जगह तो इनसे दिखाई नहीं गई, पाँव में रख के दिखा रही लोगों को कि भाई मेरे पास ये है, मेरे पास ये है, बेली बटन रिंग मैंने रखी हुई है। यार देखो किस तरह की ये क्लास है, किस तरह का इसका सेंस है, ये आपको समझने की यहाँ पे ज़रूरत है। ये वो खातून है ना जो आ, किसी आ, बड़े बंदे के मतलब आ, बड़ा बंदा या किसी हाई लेवल के लोगों को ब्लैकमेल करके अपनी कुर्सी के ऊपर जमी बैठी रहती है। वो होती ना बदजुबान किस्म की, चर्ब ज़बान किस्म की, मल्ला सर पे उठा लेने वाली, हाँ ना ना तू ये कर लिया हूँ मैं तेन नहीं छੱਡਾਂਗੀ, हूँ मेरा काम कर, उस तरह का ना। तो उस तरह की ब्लैकमेलिंग के ज़रिए अपना मकाम मतलब कि कुर्सी के ऊपर जमाए रखना, उस तरह की चीज़, रोज़ाना आके झूठ बोलना, रोज़ाना लोगों से गालियाँ खाना, सारी ज़िंदगी इस खातून की इस चक्कर में गुजर गई है कि काबिल नफ़रत है ये खातून पाकिस्तान की सहाफ़त के अंदर। बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनसे इस तरह की नफ़रत की जाती है, इस तरह की ट्रोलिंग जिनकी की जाती है। सलीम साफ़ी हो गया, शाहज़ेब खानज़ादा हो गया, ठीक है, उसमें ये खातून भी आती हैं। ये सारे फहरिस्त हैं इस, इस तरह के, मतलब कोई इनकी लॉजिक नहीं होती बात की, कोई सेंस नहीं होता, कोई तजज़िया नहीं होता, बस झूठ झूठ मूठ की मतलब अपने आप को क्लास दिखाने की कोशिश करती हैं, लेकिन हर जगह पे ये पकड़ी जाती हैं। आज उसके बाद एक अहम अपडेट आपके साथ शामिल करना चाहूँगा। इमरान खान साहब का अडियाला जेल से पैगाम कौम के नाम सहाफ़ियों के ज़रिए से, तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह ताला जीतेगी, जितना मर्जी मुझे जेल में रखो फ़र्क नहीं पड़ता, आखिरी सांस तक लड़ने के लिए आपका कप्तान तैयार है। नौ मई प्लान का हिस्सा था, बुशरा बीबी से पहली मुलाकात निकाह के दिन हुई है। ये सब झूठी मनगढ़ंत कहानियों और बोहतान लगा रहे हैं, इलेक्शन से ये भाग जाएंगे, मुझे इस बात का ख़दशा है। मर जाऊंगा, डील नहीं करूंगा। डीलर और लीडर का फ़र्क आज कौम देख रही है। अडियाला जेल की दरो दीवार और उसकी सलाखें भी आज हैरान होंगी कि इस जेल में बड़े आए, बिलबिलाए, रोए, चीखे पीटे, सजदों में खुदा से आज़ादी मांगी, डील कर ली। बड़े बड़े गए जेल के अंदर, दो दिन की जेल ने तोड़ दिया, बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर ली, सालों की वफादारियां तब्दील कर ली, बेनज़ीर तक इस मुल्क को छोड़ करके चली गई। नवाज शरीफ तो मुतअद्दिद मरतबा मुल्क से भाग गया जेल के खौफ से। ये कैसा खुदा का पुरअसरार बंदा है जिसने जेल से दोस्ती कर ली, फ्रेंडशिप कर ली, भाई एडजस्ट कर लिया जेल के साथ। इमरान खान साहब, आपको अंदाज़ा नहीं है, आप वो अहद रकम कर रहे हैं इस इक्कीसवीं सदी का, जो इस खित्ते की सरजमीन पर बाईसवीं और तेईसवीं सदी में किताबों के अंदर पढ़ाया जाएगा। इमरान खान साहब, मैं यकीन से कह रहा हूं कि आपने इस कौम को एक ऐसा हीरो दे दिया है जो दूसरी कौमों के सामने बताते हुए हमें फ़ख्र महसूस होगा। खुदा की कसम, आज जिन माओं की कोख में बच्चे पल रहे हैं वो आंखों में आंसू लिए आप जैसा बच्चा पैदा करना चाहते हैं। लोग अपनी औलादों की तरबियत आपकी तस्वीर दिखा करके करते हैं। आपने बहादुरी का असल चेहरा दिखाया है इस कौम को, जुर्रत गैरत का। आपने जुल्म के सामने डट जाने का वो रूप इस कौम को पढ़ाया है कि जिसकी वजह से मेरी आने वाली नस्लों की तरबियत होगी। आप एक मिसाल बन रहे हैं इस कौम के बच्चों के लिए। इमरान खान साहब, आपका बहुत बड़ा एहसान है। हर कौम को ये फ़ख्र होता है, हर कौम ये चाहती है कि उसके अंदर ऐसे लोग हों जिनका दुनिया जिक्र करे, जिनकी बहादुरी की मिसालें दे, जुल्म के ख़िलाफ़ डट जाने की कहानियाँ लिखी जाएँ, उन पर डॉक्यूमेंट्रीज बनाई जाएँ, फिल्में बनाई जाएँ। आपकी ज़िंदगी इस कौम के बच्चों के लिए वो है कि जिसके बारे में फ़ख्र से वो दुनिया को बताएंगे कि है हमारे अंदर ऐसा शख्स मौजूद था, हमारे अंदर एक ऐसा शख्स मौजूद जो तन्हे तन्हा अकेला जुल्म के सामने डटा, तागूत की ताकतों के सामने डटा, जब्र के सामने डटा, गोलियां खाली नज़रिए से ना हटा, उसे जेल ना तोड़ सकी, उसे ब्लैकमेलिंग ना तोड़ सकी, उसे इल्ज़ामात, बोहतान, गंदी किताबें, फ़हश वीडियोस, फ़हश ऑडियोज, उसे कुछ ना तोड़ सका। वो एक शख्स अकेला एक लाइन पे कायम था जो उसका नज़रिया था पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी दिलाना। दुनिया की कोई ताकत उस एक सत्र से उसे एक इंच पीछे ना हटा सकी। और तुम्हारी किताबें, तुम्हारी ऑडियो, तुम्हारी वीडियो, तुम्हारा तशद्दुद, तुम्हारी गोलियां, तुम्हारी जेलें, तुम्हारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, तुम्हारे इल्ज़ामात, तुम्हारे बोहतान, तुम्हारे इंटरव्यू आज उसे एक इंच अपने नज़रिए से पीछे न कर सके। और तुम बदतरीन तरीके से हार चुके हो। एक अकेले शख्स ने इस ताकतवरों के झुरमुट को आज हरा दिया। इमरान खान साहब, आप सदियों तक हमारी किताबों में ज़िंदा रहेंगे, हमारी फ़िल्मों में ज़िंदा रहेंगे, हमारी टेलीविज़न की स्क्रीनों पे, मोबाइलों की तस्वीरों में ज़िंदा रहेंगे। आप इस कौम के लिए एक मिसाल बन चुके हैं इमरान खान साहब। अल्लाह ताला आपका साया इस कौम पे कायम रखे। Thank you so much for watching this vlog everybody.